हेलो एवरीवन, सो आज हम ऐसा टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट पढ़ते हुए चाहे CLAT का स्टूडेंट हो या जुडिशरी एस्पिरेंट हो, उसको काफी ज्यादा समस्या होती है समझने में। लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में हम समझते हैं स्टूडेंट्स, एक कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म होने से पहले सबसे जरूरी है कि एक ऑफर होना चाहिए, एक ऑफर होना चाहिए, एक प्रपोजल होना चाहिए। यही ऑफर और प्रपोजल जब दूसरी पार्टी एक्सेप्ट कर लेती है तो यहां से हमारा एक प्रॉमिस बनता है। इसी प्रॉमिस में जब कंसिडरेशन ऐड होता है तो ये एक एग्रीमेंट बनता है एंड हर वो agreement which is legally enforceable by law वो ऑटोमेटिकली कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है। लेकिन lawful consideration, lawful object, legal enforceability, agreement, promise, contract, सब के एलिमेंट्स अच्छे से समझ आ जाते हैं। कुछ नहीं समझ आता है तो वो एक्सेप्टेंस का पोस्टल रूल। अगर दो पार्टी स्टूडेंट्स आमने सामने है तो ऑटोमेटिकली एक पार्टी एक्सेप्टेंस को एक्सेप्टेंस को कम्युनिकेट करेगी, दूसरी पार्टी को उसी वक्त पता चल जाएगा, तो प्रॉब्लम ही नहीं है अगर पार्टीज फेस टू फेस है। लेकिन प्रॉब्लम वहां अराइज होती है जहां पर पार्टीज फेस टू फेस नहीं है और एक पार्टी दूसरे पार्टी को अपना ऑफर का एक्सेप्टेंस का कम्युनिकेशन करना चाहती है, तो वो भेजते हैं लेटर। तो दो पार्टीज है, एक प्रपोजर है, एक एक्सेप्टर है, लेकिन जब वो पोस्टल रूल के थ्रू एक्सेप्टेंस करते हैं तो किसकी लायबिलिटी कब बंद जाती है इसको समझना थोड़ा मुश्किल होता है। तो इसी के लिए आज ये छोटा सा एक वीडियो रहने वाला है पोस्टल रूल पे बेस्ड, जहां पे सबसे पहले हम ये देखने वाले हैं स्टूडेंट्स कि आखिर जो प्रपोजर है और जो एक्सेप्टर है, दैट इज टू से एक मैं ऑफरर कहूं या ऑफरी कहूं, दोनों के बीच में एक्सेप्टेंस का कम्युनिकेशन कब हो जाएगा। तीन चीजें हमें समझनी है। पहला है एक्सेप्टेंस कब माना जाएगा, दूसरा है कि एक्सेप्टेंस का कम्युनिकेशन कब हो जाएगा, तीसरा है क्या उस एक्सेप्टेंस के कम्युनिकेशन को हम रिवोक कर सकते हैं, और क्या जो ऑफर हमने ऑफरी को भेजा है या मैं कहूं प्रपोजर ने प्रपोजी को भेजा है, क्या हम उसको रिवोक कर सकते हैं। तो ये तीनों ही चीजें हो सकती है, लेकिन सबसे पहले हम ये समझेंगे कि जब हमारी एक पार्टी दूसरे पार्टी को ऑफर करती है तो उसका एक्सेप्टेंस कब कम्युनिकेट हो जाता है। तो स्लाइड पे जो आपको चीज दे रखी है पढ़ने में अच्छी लग रही है, लेकिन जब इसको अच्छे से समझने जाओगे तो हो सकता है नहीं समझा जाए। इसलिए मैंने कोशिश की है कुछ चार्ट के माध्यम से एक्सेप्टेंस के पोस्टल रूल समझाने की। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि कब हम एक ऑफर के एक्सेप्टेंस का कम्युनिकेशन कर रहे हैं। प्रपोजर है, प्रपोजर ने जब हमारे एक एक्सेप्टर को एक ऑफर भेजा तो एक्सेप्टर अपना कम्युनिकेशन करेगा कि हाँ जी मैं ये ऑफर एक्सेप्ट करता हूं। तो हमारे प्रपोजर को कब पता चलेगा, या मैं कहूं कि हमारा प्रपोजर अब बाइंड कब हो जाएगा, तो हमारा प्रपोजर उस दिन बाइंड हो जाएगा स्टूडेंट्स, और उस दिन हम इसके अगेंस्ट ये कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस को कंप्लीट मानेंगे जिस दिन हमारे एक्सेप्टर के साइड से लेटर ट्रांजिशन से बाहर हो जाता है।
As again proposer, when it is put in the course of transmission to him, to proposer, so as to be out of the power of the acceptor. भेज दिया लेटर, जिस दिन एक्सेप्टर ने लेटर भेज दिया उस दिन प्रपोजर बाइंड हो जाएगा। बाइंड होने का मतलब है अब प्रपोजर मना नहीं कर सकता, अपना ऑफर रिवोक नहीं कर सकता। तो हम अगर एक्सेप्टर की बात करें तो इसके अगेंस्ट हम इस एक्सेप्टेंस का कम्युनिकेशन कब मान लें कि अब ये बाइंड हो चुका है, उस दिन जिस दिन ये जो एक्सेप्टेंस का लेटर है वो हमारे प्रपोजर के नॉलेज में आ जाता है, मतलब ये खोल के चिट्ठी पत्री पढ़ ले। लेकिन फिर भी और सिंप्लीफाइड वे से इसको समझने के लिए हम इसको समझेंगे डेट से। सबसे पहले ये समझो, ये ब्लू पर्सन कौन है स्टूडेंट्स? ये ब्लू पर्सन एक हमारा प्रपोजर है। कौन है? प्रपोजर लिख देते हैं, दिस इज, या मैं कहूं इसको ऑफरर लिखते हैं, ठीक है, ऑफरर लिखते हैं। इसको हम लिखेंगे ये एक ऑफरी है। अच्छे से समझेंगे, डेट्स बहुत अच्छे से ध्यान रखना। हमारे ऑफरर ने स्टूडेंट सबसे पहले एक ऑफर कम्युनिकेट किया हमारे ऑफरी को, तो पहले हमें देखना है कि ऑफर का कम्युनिकेशन कब होगा। सी, ऑफरर ने, दैट इज ए ने एक लेटर डिस्पैच किया फर्स्ट जनवरी को। फर्स्ट जनवरी को लेटर डिस्पैच हुआ, फोर्थ जनवरी को लेटर हमारे ऑफरी को मिल गया। हमारा लेटर किसका, ऑफर का कम्युनिकेट हो चुका, मतलब बी को उस ऑफर के बारे में पता कब चला, फोर्थ जनवरी को, बात खत्म। That is the communication of an offer. इसको ऑफर पता चल गया। अब हमारे ऑफरी की क्या जिम्मेदारी है? ऑफरी की ये जिम्मेदारी है स्टूडेंट्स की वो एक्सेप्ट करके हमारे ऑफरर को बताएगा। तो जब हमारा ऑफरी ऑफरर को एक्सेप्टेंस बता रहा है तो इसको एक्सेप्टेंस नॉलेज में कब आएगी? तो इसके लिए हमें देखना है कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस। यहां क्या देखा, कम्युनिकेशन ऑफ ऑफर। अब यहां से क्या होगा, कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस होगा। तो स्टूडेंट्स हमारा लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस उसके पास रीच कब हो, उससे पहले ये देखना है कि इसने पोस्ट कब किया। इसको फोर्थ जनवरी को ऑफर के बारे में पता चला, दो दिन का वक्त लेके इसने लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस डिस्पैच किया कब, सिक्स्थ जनवरी को। सिक्स्थ जनवरी को स्टूडेंट्स हमारा लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस यहां से निकला और हमारे प्रपोजर दैट इज ऑफरर को लेटर कब पहुंचा, टेंथ जनवरी को। दस जनवरी को हमारे ऑफरर को इस चीज का लेटर, किसका, एक्सेप्टेंस का लेटर पहुंच चुका है। दोनों पार्टीज बाइंड कब होती है? As against proposer when the letter goes out or is out of the transaction or the power of your acceptor. तो हमारा ए तब बाइंड हो जाता है स्टूडेंट्स जब हमारा यहां से लेटर निकल गया। That is to say communication of acceptance किस दिन हुआ, अगेंस्ट ए ऑन सिक्स्थ जनवरी। मतलब हमारा ऑफरर सिक्स्थ जनवरी को जिस दिन यहां से लेटर निकला उस दिन बाइंड हो जाता है। ये बाइंड हो जाता है मतलब अब ये अपना ऑफर विड्रॉ नहीं कर सकता, अब नहीं बोल सकता सॉरी मैं अपना ऑफर वापस ले रहा हूं। अब ये बाउंड हो जाता है क्योंकि यहां से तो लेटर निकल गया, हमें क्या करना है, कितने दिन में भी पहुंचे। तो जिस दिन हमारे ऑफरी ने अपने यहां से लेटर निकाला, लेटर भेजा, उस दिन ये बाइंड हो जाता है।
बट ये पर्सन तो बाइंड हो गया, ये पर्सन कब बाइंड होगा? ये person that is against B tenth जनवरी को बाइंड होगा, क्योंकि टेंथ जनवरी को हमारे ऑफरर के पास लेटर पहुँच रहा है। तो जिस दिन स्टूडेंट्स हमारे ऑफरर के पास लेटर पहुँच गया उस दिन हमारा ऑफरी बाइंड हो जाता है। मतलब टेंथ जनवरी को जैसे ही ऑफरर के पास लेटर पहुँचा उसके बाद हमारा भी क्या नहीं कर सकता, अपना एक्सेप्टेंस विड्रॉ नहीं कर सकता। सिक्स्थ जनवरी को जब यहाँ से लेटर निकल गया था, ऑफरर उसके बाद अपना ऑफर रिवोक नहीं कर सकता। और टेंथ जनवरी को जब वहाँ हमारा लेटर पहुँच चुका था, उसके नॉलेज में आ चुका था, उसके बाद हमारा ऑफरी अपनी एक्सेप्टेंस को रिवोक नहीं कर सकता है। ये मेजर पॉइंट है जब हम कहते हैं अगेंस्ट प्रपोजल या फिर अगेंस्ट एक्सेप्टर, that is इनको बाइंड किया जाता है। बाइंड कौन से डेट से होते हैं ये आपको समझना है। अब यहाँ पे कम्युनिकेशन हो गया है एक्सेप्टेंस का, लेकिन अब ये mister offeror that is mister A क्या करना चाहता है, ऑफर को रिवोक करना चाहता है। तीन केसेस हो सकते हैं। पहला केस क्या होगा students, before, before offer communicated, offer communicate हो उससे पहले हमारा ऑफरर इसको रिवोक कर सकता है। देखो हमने क्या किया था, फर्स्ट जनवरी को लेटर भेजा, फोर्थ जनवरी को इसको ऑफर पता चल गया, अच्छा ऐसा ऑफर है। लेकिन एक दिन के अंदर अंदर दो जनवरी को इसने लेटर ऑफ Revocation भेज दिया कि सॉरी मैं ऐसा कोई ऑफर आपको नहीं करना चाहता। तीन जनवरी को ही अगर ये पहुँच गया, that is to से हमारा लेटर Of Offer से पहले letter of revocation of offer पहुँच गया है, तो हमारा ये ऑफर रिवोक किया जा सकता है। किसके द्वारा? ऑफरर के द्वारा। मतलब लेटर Of Offer पहुँचे उससे पहले letter of revocation of offer पहुँच गया तो हमारा ऑफर क्या हो सकता है स्टूडेंट्स, रिवोक किया जा सकता है ऑफरर के द्वारा। Offer is revoked on 3rd January as the acceptance by B is not valid, क्योंकि एक्सेप्टेंस होगा कैसे, फोर्थ जनवरी को तो हमारा ऑफर का नॉलेज पता चल रहा है इसको, उससे पहले ही इसने क्या कर दिया स्टूडेंट्स, Revocation कर दिया ऑफर का। सेकंड सिचुएशन, सेकंड सिचुएशन ये हो सकता है स्टूडेंट्स कि क्या हमारे after communication, after communication of offer क्या हम ऑफर को रिवोक कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। फर्स्ट को लेटर निकला था, चार को पहुँचा था, इसको रियलाइज हुआ बाद में कि मुझे लेटर को, अ, ऑफर को रिवोक करना है और लेटर पहुँचा पाँच को, Revocation हो सकता है क्योंकि ये अभी बाइंड नहीं, ये कब बाइंड होगा, ये छह को बाइंड होगा क्योंकि यहाँ से एक्सेप्टेंस का लेटर निकल चुका है। तो लेटर ऑफ Revocation यहाँ पे सेकंड को निकला, यहाँ पे स्टूडेंट सेकंड को निकल रहा था, तीन को पहुँच रहा था, लेकिन अब यहाँ क्या कर रहा है, सेकंड को निकल रहा है, पाँच को पहुँच रहा है, पाँच को पहुँच रहा है मतलब चार को इसके पास लेटर Of Offer आ चुका था, लेटर Of Offer आ चुका था, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके पास पाँच को आया है letter of revocation of offer, मतलब ऑफर को खत्म करने का एक लेटर आया है पाँच को, तुरंत दूसरे दिन आ गया कि नहीं हमें तो आपसे ऑफर नहीं करना है, हम आपको ऐसा कोई ऑफर नहीं दे रहे, हम अपना ऑफर वापस ले रहे हैं। अलाउड है, वैलिड है। The offer is revoked on fifth January, that is before the acceptance of letter was sent. Acceptance का लेटर कब भेजा गया, ये देखो सिक्स्थ को भेजा गया था, तो इससे पहले कि ये सिक्स्थ को लेटर भेजता, पाँच को ही इसने ऑफरर ने ऑफरी को क्या कर दिया students, letter of revocation of offer भेज दिया कि सॉरी हम आपके साथ ऑफर ही नहीं कर रहे। So that is valid. Okay, next is अगर फिफ्थ के बाद दैट इज सिक्स्थ नहीं सेवेंथ को letter of revocation of offer पहुंचा तो अलाउड नहीं है। क्यों नहीं अलाउड है? बिकॉज इसने, ऑफरी ने सिक्स्थ जनवरी को बेटा एक्सेप्टेंस का लेटर भेज दिया था, इसने सिक्स्थ को भेज दिया था और ये सिक्स्थ को बाउंड हो गया था। इसीलिए तो हमने ये वाली स्लाइड में बोला स्टूडेंट्स कि हमारा ये पर्सन सिक्स्थ जनवरी को बाउंड हो गया, सिक्स्थ जनवरी के बाद ये अपना ऑफर रिवोक नहीं कर सकता। और इसने थर्ड सिचुएशन में सेकेंड जनवरी को बेटा अपना ऑफर भेजा, इसके पास पहुंचा सेवेंथ जनवरी को। उससे पहले ये तो ऑफर, जैसे ही इसने फर्स्ट जनवरी को ऑफर भेजा, फोर्थ जनवरी को इसके पास रिसीव हुआ, सिक्स्थ जनवरी को इसने एक्सेप्टेंस का लेटर भेज दिया, ये इसका letter of revocation of offer पहुंच रहा है सात को, अब ये वैलिड नहीं है क्योंकि एक्सेप्टेंस का लेटर भेज चुका है आपको, यहां से निकल चुका है और आप तो उसी दिन बाइंड हो गए थे जिस दिन सिक्स जनवरी को हमने लेटर निकाला था। दिस इज द रीजन कि यहां पे अगर सेवेंथ जनवरी को पहुंचा, that is after the date of letter of acceptance have been send by offeree to the offerer. Now this revocation is not valid. The acceptance by B was already posted on 6th January. Therefore, letter of revocation of offer by offeree to the offerer is not valid. क्योंकि ये खुशियां मना रहा है, सिक्स्थ को एक्सेप्ट कर लिया लेटर, अब ये खुश है, अब revocation नहीं किया जा सकता क्योंकि आपने एक दिन बाद भेजा। Is it clear? ये तो हो गया Revocation Of Offer. जब हम बात कर रहे हैं कि तीन केसेस में रिवोक कर सकता है, पहला before the date of sending the offer, second है after the date of offer but before the date of acceptance, third case हम यहां क्या पढ़ रहे हैं, that is after the date of acceptance of the letter, जब यहां से ऑफरी के पास से निकल चुका है, ऑफरर लेटर ऑफ Revocation नहीं भेज सकता यहां पे, वो इनवैलिड हो जाए। अब एक सिचुएशन आएगी, दो सिचुएशन और पढ़नी, ये भी तो Revocation करता है ना एक्सेप्टेंस का, ये भी तो बोल सकता है सॉरी मुझे एक्सेप्टेंस नहीं करनी है। कब तक ये एक्सेप्टेंस कर सकता है, कब तक, आई मीन टू से ये एक्सेप्टेंस का Revocation कर सकता है, जब तक ये बाइंड नहीं हो जाता। ये कब बाइंड हो रहा था स्टूडेंट्स, ये सिक्स्थ जनवरी को बाइंड हो रहा था जब ऑफरी हमारा लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस निकाल रहा था। ये कब बाइंड हो रहा था स्टूडेंट्स, ये टेंथ ऑफ जनवरी को बाइंड हो रहा था जिस दिन हमारा लेटर उसके नॉलेज में आ गया था। ये वाली स्लाइड याद रखनी है आपको, सारा खेल इस स्लाइड का है। यहां से लेटर जिस दिन निकला ऑफरर बाउंड है, यहां पे लेटर जिस दिन पहुंचा उस दिन हमारा ऑफरी बाउंड है। तो आएंगे इस सिचुएशन पे, तो letter of revocation of acceptance कब भेज सकता है? पहले ये देखो ऑफर किस दिन आया, फर्स्ट जनवरी का है, इसके पास कब जो पहुंचा, फोर्थ जनवरी को पहुंचा। एक दिन का समय लगा के सिक्स्थ जनवरी को इसने क्या किया बेटा, इसने यहां से लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस वहां भेजा, इसके पास लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस पहुंचा कब, टेंथ ऑफ जनवरी को पहुंच गया। तो ये अपना letter of revocation of acceptance कब भेज सकता है, तो ये बोल रहा है इसने भेजा स्टूडेंट्स एट्थ जनवरी को, आठ जनवरी को निकाला, सोचा कि नहीं मुझे ये लेटर एक्सेप्ट नहीं करना है, मुझे अपना ये एक्सेप्टेंस रिवोक करना है। 8 जनवरी को लेटर निकाला, वहाँ 9 जनवरी को पहुँच गया, valid revocation of acceptance from offeree है। क्यों? क्योंकि 10 तारीख को हमारा लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस पहुँचा था, उससे पहले इसके पास क्या पहुँच गया स्टूडेंट्स, लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस का Revocation का लेटर पहुँच चुका है। सो दैट इज अलाउड। तो यहाँ पे जिस दिन 8 जनवरी को बेटा इसने लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस का Revocation अपने यहाँ से निकाला, यहाँ 9 को पहुँच गया है, ये वैलिड है। देखो acceptance is revoked and not binding since no contract was formed. Contract कब फॉर्म हो रहा था? कॉन्ट्रैक्ट तो हमारा 10 जनवरी को फॉर्म हो रहा था जब उसके नॉलेज में आ रहा था। अभी तक तो ये बाइंड नहीं है, ये स्टूडेंट्स 10 जनवरी को बाइंड होगा। अगर इसने स्टूडेंट्स 8 को लेटर भेजा, 9 को लेटर पहुँच गया, किसका? Revocation ऑफ एक्सेप्टेंस का, वैलिड Revocation है। बट एक सिचुएशन आएगी, अगर इसने 8 को भेजा, ये पहुँचा 11 को, तो उससे पहले 10 को इसके पास एक्सेप्टेंस का लेटर पहुँच गया था। 11 को अगर letter of acceptance of revocation पहुँचा तो क्या वैलिड नहीं है, क्योंकि उससे पहले 10 को आपका लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस पहुँच गया और उसका Revocation एक दिन बाद पहुँच रहा है, अब वैलिड नहीं है, क्योंकि जिस दिन आपका लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस आपके सामने वाली पार्टी दैट इज ऑफरर के नॉलेज में आया, now your offeree is bound. तो ऑफरी किस दिन बाउंड हो रहा था स्टूडेंट्स? 10 जनवरी को ऑफरी बाउंड हो रहा था, ये बाउंड हो रहा था स्टूडेंट्स 6 जनवरी को। देखो सेकंड केस क्या है, letter of revocation of acceptance यहाँ से कब डिस्पैच हुआ स्टूडेंट्स ऑफरी की साइड से? 8 जनवरी को डिस्पैच हुआ। इसके पास पहुँचा कब? 11 जनवरी को। पिछली साइड में क्या हो रहा था? इसके पास 9 जनवरी को पहुँचा था। इस स्लाइड में क्या हो रहा है कि इसके पास 11 जनवरी को पहुँच रहा है। मतलब कब पहुँच रहा है? 10 तारीख के बाद पहुँच रहा है। 10 तारीख को क्या हो रहा था? 10 तारीख को इसके पास लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस पहुँच रहा था, लेकिन letter of revocation of acceptance पहुँच रहा है 11 तारीख को। अब वैलिड नहीं है क्योंकि 10 तारीख को इसने लेटर खोल के पढ़ लिया था और जिस दिन इसके पास ये लेटर पहुँच गया, नॉलेज में आ गया, ये बाउंड हो जाता है, बराबर है, ये बाउंड हो जाता है। Acceptance can not be revoked at as it is binding since the contract was formed on the 10th January. तो आपको ये ध्यान देना है स्टूडेंट्स, जब मैं बात कर रही हूँ लेटर ऑफ Revocation की भी, तो आपको ये देखना है ये कब हो रहा है, ये letter of revocation of acceptance कब पहुँच रहा है, after communication of letter of acceptance, तो उसके बाद वैलिड नहीं है। लेकिन यहाँ क्या हो रहा था students, letter of revocation of acceptance कब जा रहा था, before the communication of letter of acceptance. Clear है? तो ये सिचुएशन आपने ध्यान रखनी है। ये सारे मुद्दे आई होप कि जो हमने केसेस बताए हैं, पहला हमने ये पढ़ा था कि लेटर ऑफ ऑफर कब कम्युनिकेट होता है, दूसरा हमने पढ़ा था कि लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस कब कम्युनिकेट होता है, उसके बाद हमने तीन सिचुएशन पढ़ी थी जिसमें कि letter of revocation of the offer offeror भेज सकता है ऑफरी को। उसके बाद दो सिचुएशन पढ़ी थी जिसमें हमने बोला कि letter of revocation of acceptance भेज सकता है ऑफरी ऑफरर। तो आपको टाइम ध्यान रखना है कब क्या चीज होने पर कौन बाइंड हो जाता है। सो आई होप कि ये जो इजी पोस्टल rules थे आपको अच्छे से समझ आया होगा। We will meet in another session, till then thank you, thank you so much.